So hi everyone, welcome back my YouTube channel. So friends, aaj ke video में बात करने वाला हूं वैसे स्टूडेंट के लिए जो भी स्टूडेंट चाहते हैं बिहार से studentcreditcard लेना, यानी बिहार से लोन लेना चाहते हैं और वो हायर स्टडी के लिए करना चाहते हैं, तो वो उनको लोन चाहिए क्योंकि उनको फाइनेंशियली कंडीशन थोड़ा वीक है। तो चाहते हैं, कोई भी चाहते हैं कि हम 4 लाख के जो लोन मिलता है बिहार से वो लेकर मैं हायर स्टडी के लिए मैं जाऊं। तो उसी के बारे में मैं स्टेप बाय स्टेप आपको जानकारी दूंगा कि कैसे आपको लोन मिलेगा, जो कि 4 लाख का लोन मिलता है और हमें खुद मिला है, मैंने खुद लिया हूं हायर स्टडी के लिए। मैं अभी बीटेक में हूं तो उसके लिए मैंने लिया था 4 लाख का जो लोन होता है वो, और कितना मिलता है वो सारा चीज मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा कि कैसे आपको 4 लाख का लोन मिलेगा, उसमें क्या-क्या स्टेप होते हैं, कैसे आपको फॉलो करना होगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी प्रेस कर ले रहिएगा, ताकि इसी तरह से आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिलता रहता है। तो फ्रेंड्स, इसमें सबसे पहले जो होता है आपको यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन करना होता है। ये कैसे होता है, जो भी आप कोर्स ज्वाइन किए होंगे, या तो आप बीटेक कर रहे होंगे, डिप्लोमा कर रहे होंगे, या जो भी आप कोर्सेस कर रहे होंगे, बीबीए कर रहे होंगे, बीसीए कर रहे होंगे, जो भी आप कोर्सेस कर रहे हैं, तो वहां से आपको जो भी यूनिवर्सिटी करवाती है वहां से आपको यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन करना होता है। तभी आप लोग का जो कि लोन का जो प्रोसेस होता है वहां से स्टार्ट होता है। तो सबसे पहले तो आपको यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन होता है। तो कि मैं बीटेक कर रहा हूं तो बिहार इंजीनियरिंग से, तो मैं बिहार इंजीनियरिंग के लिए बताऊं तो फर्स्ट सेमेस्टर वाले जो भी स्टूडेंट है उनका जो कि रजिस्ट्रेशन हो चुका है, तो ऑलमोस्ट सभी यूनिवर्सिटी में जो कि रजिस्ट्रेशन हो चुका होगा। सेकंड स्टेप आप लोग का होता है बोनाफाइड के लिए, यानी कि फी स्ट्रक्चर, आपको कितना पैसा चाहिए, जो लोन 4 लाख का जो लोन होता है कितना चाहिए, ऑलमोस्ट 4 लाख तो बोला जाता है, लेकिन एक्चुअली में 4 लाख कोई कोई डिस्ट्रिक्ट देता है या नहीं भी देता है। इसीलिए आपको जो लोन के लिए है तो आपको फी स्ट्रक्चर बनाने होते हैं। फी स्ट्रक्चर कहाँ से आपको बनाया जाएगा, आपको कॉलेज आना होगा। कॉलेज के लिए एक एप्लीकेशन लिखना होगा कि हमें जो भी सब्जेक्ट के रूप में, यानी कि studentcreditcard लेना चाहते हो तो उसी के सब्जेक्ट के रूप में कि हमें studentcreditcard लेने के संबंध में हमें फी स्ट्रक्चर चाहिए, यानी कि बोनाफाइड चाहिए। तो आपको कॉलेज जो है आपको फी स्ट्रक्चर बना के देगी। तो कैसा फी स्ट्रक्चर होता है, मेरा जो हुआ है मैं दिखा देता हूं कि किस तरह का आपको फी स्ट्रक्चर रहेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं ये कॉलेज से बोनाफाइड मिला है। बोनाफाइड का मतलब हो गया फी स्ट्रक्चर, यानी आपको चारों साल का, अगर बीटेक कर रहे हो तो 4 साल, डिप्लोमा कर रहे हो तो 3 साल, तो ये पूरा आपको टोटल चारों साल का आपको खर्चा यहाँ पर दिखेगा, यानी कि कितना आपको फी लगेगा, कॉलेज का कितना फी रहता है, किस चीज के लिए रहता है, यहाँ पर सारा चीज आपको रहेगा। जैसे कि मेरा कॉलेज का देख सकते हो, इसमें सारा चीजें आपको दिया हुआ है कि किस किस के लिए आपको कितना फी चाहिए, ये आपको कॉलेज से देते हैं। यही आपको डीआरसी ले जाना होता है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो क्या क्या फी होता है, मैं बता देता हूँ बीटेक के लिए। अगर बीटेक कर रहे हो तो या तो बीसीए करोगे या तो कुछ आपको फी स्ट्रक्चर मिलेगा कॉलेज से। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो कि रजिस्ट्रेशन फी आपको सबसे पहले लगता है, तो अगर बीटेक में हो तो इक्कीस सौ रुपया जनरल बीसी ईबीसी के लिए लगता है, और एस सी एस टी के लिए हो तो सेम है इक्कीस सौ रुपया ही। फिर उसके बाद डेवलपमेंट फी होता है, ट्यूशन फी होता है, उसके बाद एडमिशन फी होता है, यूनिवर्सिटी का एग्जाम होता है एवरी सेमेस्टर, उस सबका फी होता है। फिर उसके बाद इसमें सारा इंक्लूड रहेगा एटो साल के लिए। फाइनल ईयर एट सेमेस्टर का फी कितना है, लैपटॉप का जैसे कि छत्तीस हज़ार रुपया यहाँ पर देख सकते हो, इस तरह से आपको मिलेगा। और स्टडी मटेरियल बुक के लिए आपको दस हज़ार रुपया मिलता है। उसके बाद देख सकते हो लिविंग एक्सपेंसेस फी, जो कि रहने खाने का खर्च आपको छत्तीस हज़ार रुपया मिलता है। उसके बाद वन ईयर के लिए है। उसके बाद प्रोजेक्ट वर्क इंस्टीट्यूशन चार्ज, यानी कि जो भी आप प्रोजेक्ट करते हो कॉलेज में उसके लिए आपको पंद्रह हज़ार रुपया दिए जाते हैं। स्वयं ऑनलाइन कोर्स जाते हैं आपको इंजीनियरिंग में, तो पंद्रह हज़ार इसका फी है। उसके बाद यूनिफॉर्म के लिए आपको एकेडमिक मेंटेनेंस के लिए दस हज़ार रुपया है। इंडस्ट्रियल टूर आप कहीं पर इंटर्नशिप वगैरह के लिए जाते हो तो उसके लिए आपको बीस हज़ार रुपया दिए जाते हैं। ब्रांच स्पेसिफिक लर्निंग सॉफ्टवेयर कुछ आप ऑनलाइन करना चाहते हो अदर इंस्टीट्यूशन से तो आपको तीस हज़ार रुपये मिलते हैं। तो इस तरह से आपको क्या मिलेगा, फी स्ट्रक्चर मिलेगा, जो कि कॉलेज से बनाकर जो भी आप कॉलेज में पढ़ रहे हो उसके लिए आपको इस तरह से आपको फी स्ट्रक्चर मिलेगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या, जो भी आपका फी स्ट्रक्चर हो गया उसको आपको कहाँ लेकर जाना है, डीआरसीसी। अब मैं बता देता हूं कि डीआरसीसी जाने से पहले आपको क्या-क्या आपको डॉक्यूमेंट्स लेकर जानी है। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, तो यहाँ पर जो भी स्टूडेंट अप्लीकेंट्स हैं उनके लिए डॉक्यूमेंट्स है और जो को अप्लीकेंट्स हैं उनके लिए भी है। तो सबसे पहले है कि आप अपने के लिए क्या-क्या लेकर जाओगे, तो टेंथ का मार्कशीट हो गया, टेंथ का सर्टिफिकेट हो गया, या तो प्रोविजनल, यानी कि आपका मार्कशीट है तो वो भी काम चलेगा, या तीन साल के बाद जो सर्टिफिकेट ओरिजिनल आता है वो भी चलेगा, या तो फिर ओरिजिनल नहीं है तो प्रोविजनल पर भी काम चल जाएगा। उसके बाद है क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट या तो सर्टिफिकेट है तो वो भी दे सकते हो, या तो प्रोविजनल भी दे सकते हो। उसके बाद लास्ट ईयर का पासिंग सर्टिफिकेट, यानी कि आपको तीन साल के बाद जो ट्वेल्थ का आता है सर्टिफिकेट ओरिजिनल वो आपको लेकर जानी है, अगर नहीं है तो प्रोविजनल में भी काम चल जाएगा। उसके बाद है आधार कार्ड आपको होना चाहिए, ये तो कंपलसरी है, सभी के पास होता है। फिर उसके बाद परमानेंट एड्रेस प्रूफ के लिए आपको रेसिडेंस सर्टिफिकेट जो कि लेटेस्ट टाइम का होना चाहिए, छः मंथ का अंदर का होना चाहिए, ये रेसिडेंस सर्टिफिकेट आपको लेके जाना। उसके बाद बैंक का पासबुक होगा, जो भी आप बैंक होगा उसका पासबुक लेके जाना है। उसके बाद बोनाफाइड सर्टिफिकेट, जैसे कि मैंने बताया था कि कॉलेज से आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट मिलता है, वो आपको लेके जाना है। उसके बाद लिखा हुआ college institution total year fee structure, जैसे कि मैं पार्टिकुलर चीज़ें के लिए मैं दिखाया था कि आपको कितना कितना फी लग रहा है वो भी, और साथ में स्टम्प पेपर आपको लेके जानी है। जो भी आप पर आपको रसीदी विभाग होता है जहाँ पर ज़मीन जायदाद वाला चीज़ें होता है वहाँ पर ऑफिस में जाना, तो सौ रुपया का आपका स्टम्प पेपर आपको लेकर आनी है। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है mention college address pin code, और जो भी आपका फी स्ट्रक्चर होगा उसमें आपको कॉलेज एड्रेस पिन कोड लिखा हुआ रहता है। उसके बाद आपको फोटो चाहिए, थ्री पीस आपको फोटो लेकर जानी है। तो ये सब आपको डॉक्यूमेंट्स में लेकर जानी है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा वहाँ पर। अब मैं बता देता हूँ जो कि को एप्लीकेंट के लिए, तो आधार कार्ड आपको फादर्स का या मदर्स ले जा रहे हैं तो मदर्स का, या उसके बाद आपको पैन कार्ड होना चाहिए। तो दो चीज़ आपको को एप्लीकेंट्स के लिए डॉक्यूमेंट्स चाहिए अगर आप डीआरसीसी में अप्लाई करने जा रहे हो तब। तो ये सब आपको डॉक्यूमेंट्स लेकर आपको डीआरसीसी जाने के बाद वहां पर आपको ऑफिस रहेगा, वहीं पर आपको डॉक्यूमेंट्स चेक करवानी है। आपको फाइनली वहां पर रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। कुछ ऑनलाइन भी करना चाहते हो तो आप गूगल पर सर्च करके या यूट्यूब पर देखकर आप सर्च करके अपने से भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। लेकिन जिनका स्टूडेंट वैसा है उनको कुछ नहीं पता है तो आप इस तरह से प्रोसेस कर सकते हो। जैसे कि मुझे कुछ नहीं पता था तो मैंने सारा डॉक्यूमेंट्स ले जाकर अपना डीआरसीसी ले गया था, वहां से मेरा जो कि रजिस्ट्रेशन कंप्लीट। एक आपको रजिस्ट्रेशन स्लिप मिलेगा, इसको पंजीकरण जो कि संख्या होता है ये आपको रखना होगा। कब के लिए, जब आप एग्रीमेंट के लिए जाइएगा तब। तो उसके बाद आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन करके चले आओगे तो उसके बाद एक से दो मंथ के बाद आपको सेंशन लेटर आता है। ऐसे तो पंद्रह दिन में भी आ जाना चाहिए, लेकिन मुझे टाइम लग गया था इसलिए मैं बता देता हूँ कि एक मंथ लग जाएगा आपको सेंशन लेटर आने में। तो कुछ इस तरह से आपको आएगा, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो लिखा हुआ है Bihar student credit card scheme, letter of sanction of education loan के लिए लिए हैं, इसीलिए यहाँ पर आ रहा है। उसके बाद यहाँ पर सारा चीज़ ऊपर में आपको पर्सनल डिटेल्स रहेगा। अब यहाँ पर मेनली आपको चीज़ें देखनी है, यहाँ पर देखनी है कि किस चीज़ के लिए आपको खुद के अकाउंट में आएगा और कितना आपको कॉलेज के अकाउंट में जाएगा। जैसे कि यहाँ पर नाम है और अकाउंट नंबर है, और बुक स्टेशनरी के लिए देख सकते हो कि टेन थाउजेंड मेरा, फिर सहरसा कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग मेरा हुआ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो tuition fee including hostel expenses के लिए बत्तीस सौ सत्तर रुपया है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो छत्तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, कुछ इस तरह से मेरा बना है, जो कि आपको मंथली बाय यहाँ पर देख सकते हो कितना कितना रुपया मिलेगा। तो यहाँ पर पूरा के लिए मैंने दो लाख के करीब मैंने किया था, लेकिन यहाँ पर देख सकते हो कि उस टाइम कोरोना था, इसीलिए मुझे एक दो साल का छाट के दिया है। तो एक लाख इकहत्तर हज़ार रुपया मेरा जो कि पेमेंट सेंशन हुआ है, यानी इत-, यानी कि इतना ही मेरे अकाउंट में और इतना ही जो कि आपका कॉलेज के अकाउंट में जाएगा। तो जैसे कि मैंने बता दिया कि आपको book, stationery charge, living expenses fee और आपको लैपटॉप का आपको खुद के अकाउंट में आएगा, बाकी जो आपको पेमेंट रहेगा जो आपको कॉलेज के अकाउंट में जाएगा। तो इस तरह से आपको सेंशन होता है। उसके बाद आप एग्रीमेंट के लिए जाते हो तो वहाँ पर आपको सारा चीज़ें बता दिया जाएगा।
देन फ्रेंड्स आपको सेंसर लेटर लेकर आपको फिर से डीआरसीसी आपको जाना होगा, वहां पर आपको एग्रीमेंट होगा। एग्रीमेंट के लिए सारा जो भी आपको रजिस्ट्रेशन का जो स्लिप मिला था और जितना भी आपको डॉक्यूमेंट्स लगा था वो सारा फिर से आपको एग्रीमेंट के समय लेकर जाना है। रजिस्ट्रेशन किए हो तो उसका आपको स्लिप हो गया, आप रजिस्ट्रेशन किए हो उसका पूरा आपको फाइल होगा वो आपको लेकर जानी है, एक रसीद हो गया। और आपको जैसे कि मैंने बोला कि आपको स्टम्प पेपर सौ रुपया के आपको करानी है, तो कहाँ से आपको बनाया जाएगा, जो भी आपको जमीनी रसीद होती है वहां पर ऑफिस में जाना होगा, वहां से आपको इजीली आपको हंड्रेड रुपीज का आपको सौ रुपया का जो स्टम्प पेपर होता है वो लेकर आना है। और ये सब आपको डॉक्यूमेंट्स आपको वहां पर जो भी आपका डीआरसीसी होगा वहां पर जाके आप देना है। डीआरसीसी आपको देने के बाद फिर से आप लोग का वन मंथ का टाइम लगेगा पैसा आने के लिए। आ जाता है, बहुत से स्टूडेंट पूछते हैं कि भैया कितना हमारे बैंक अकाउंट में आएगा और कितना जो कि कॉलेज के अकाउंट में जाता है। तो मैं बता देता हूं, मेरा जो भी आया था तो सबसे पहले जो लिविंग एक्सपेंस फी था यानी रहने खाने का जो खर्चा था, बुक स्टेशनरी चार्ज यानी कि जो बुक वगैरह में जितना भी फी लगता है वो, और एक लैपटॉप का, ये मेरे अकाउंट में आया था। बाकी जो सारा फी था जैसे कि रजिस्ट्रेशन फी हो गया, एग्जामिनेशन फी हो गया, डेवलपमेंट फी हो गया, ये सारा आपको कॉलेज के अकाउंट में जाता है, आपको ये आपके अकाउंट में नहीं आएगा। तो इतना था कि आपको कितना अकाउंट में आएगा और ये कितना आपको कॉलेज में। आप जब एग्रीमेंट के लिए जाओगे तो आपको एक स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड मिलेगा, कुछ इस तरह से आप देख सकते हो यहाँ पर। तो ये आपका creditcard हुआ बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड, और इसी की तरह से आपको 4 लाख का लोन आपको प्राप्त होता है आप जो है आपको हायर एजुकेशन के लिए। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। जो भी स्टूडेंट चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले रहिएगा, इसी तरह से सारा अपडेट आपको मिलता रहेगा। Thank you.